Welcome to Vidya ki janani अस्मद। अस्मद का रूप लेके इस वीडियो में आए हैं तो कैसे रूप पढ़ा जाता है और कैसे याद किया जाता है, ये आप बहुत ही आसान तरीके से इस वीडियो में जानेंगे। तो लास्ट तक ज़रूर बने रहें और आपको रूप बहुत आसान लगने लगेगा। और कैसे याद किया जाता है तो दो तरीके से याद किया जाता है। आप चाहें तो इस तरह भी याद कर सकते हैं कि रूप तो वैसे तीन वचन में चलता है, एक वचन और द्विवचन और बहुवचन में रूप चलता है। और वह जो एक वचन में चलता है वह किस तरह चलता है और द्विवचन में किस तरह चलता है और बहुवचन में किस तरह चलता है, इसको आप जानिएगा। दो तरीके से रूप पढ़ा जाता है। आप किस तरीके से आपको आसान लगता है वो आपके ऊपर है। तो हम दोनों तरीका बताएँगे और दोनों तरीकों को आप बहुत आसान तरीके से याद भी कर सकते हैं। तो पहला तरीका तो यह है कि आप इस तरह भी याद कर सकते हैं कि अहम अवाम वयम, पहले वचन में चलेगा अहम और द्विवचन में चलेगा अवाम और तीसरे वचन में चलेगा वयम। तो अहम अवाम वयम, इस तरह भी आप याद कर सकते हैं। माम आवाम आसमान, इस तरह याद कर सकते हैं। तो इस तरह कुछ थोड़ा बहुत कठिन लगता है, इधर का उधर हो जाता है, अक्सर रूप कठिन भी लगता है, लेकिन आप इसको आसान बनाने के लिए और रूप जो चलता है ये प्रथमा विभक्ति पूछा जाता है कि किस विभक्ति का ये कौन सा रूप है। तो इस तरह के प्रश्न पूछ लिए जाते हैं कि जैसे माम पूछ लिया गया और ये पूछा जाता है कि माम जो शब्द है ये अस्मद के किस वचन का और किस विभक्ति का रूप है। तो ये आप अगर पढ़े रहेंगे तभी जान पाएँगे। तो इसलिए आपको बहुत आसान शब्दों में हम बताएँगे कि किस तरह से अस्मद का रूप याद करिए। पहले तो यही हुआ कि अहम आवाम वयम, तो इसको बार बार आप याद कर लेंगे। अहम अवाम वयम, अहम अवाम वयम, तो एक वचन में अहम चलेगा और द्विवचन में आवाम चलेगा और बहुवचन में वयम चलेगा। तो इस तरीके से भी आप लास्ट तक याद कर सकते हैं। और अगर इस तरीके से आप नहीं याद करना चाहते हैं तो आप दूसरा तरीका देखिए कि किस तरह से याद करेंगे। जो दूसरा तरीका है उसको पहले तो मन में आपको बैठाना है कि प्रथमा विभक्ति, द्वितीया विभक्ति, तृतीया, चतुर्थ, पंचमी, षष्ठी और सप्तमी, ये शप सात सात लाइन का होता है जो ये सप्तमी विभक्ति तक चलता है। तो अस्मत् के रूप सप्तमी विभक्ति तक किस तरीके से चलेंगे इसको हम इस वीडियो में जानेंगे। तो एक तो इस तरह हो गया कि लाइनिंग ऐसे ऐसे याद करेंगे और दूसरा हो गया आप इस तरीके से याद करेंगे कि एक वचन का पहले रूप याद कर लेंगे और इसको भी याद रखेंगे कि किस किस विभक्ति का है। तो एक दो तीन चार पाँच छः सात करके इस तरह से याद कर लेंगे तो बहुत आसानी से आपको याद हो जाएगा। कैसे याद हो जाएगा इसको आइए जानते हैं।
सॉरी फ्रेंड्स, अब एक वचन का रूप पहले आप याद करेंगे, कैसे याद करेंगे इसको जानिए। तो अहम, माम, मया, मह्यम, मत, मम, मयि, इस तरह से। अहम माम मया मह्यम मत मम मयि, इसको बार बार आप दोहराएंगे। अहम, मेरे साथ बोलिए, अहम माम मया मह्यम मत मम मयि। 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 अगर इस तरह से याद करेंगे तो ये कभी भूलेंगे नहीं। एकदम बिल्कुल आप एक लाइन से, एक तरीके से, एक एक लाइन से याद कर लेंगे और भूलेंगे नहीं। तो इस तरीके से आप एक बार, दो बार, तो वैसे तीन बार किसी चीज़ को पढ़ा जाता है, अगर तीन बार पढ़ लेते हैं तो कभी भूलते नहीं हैं। तो इस प्रकार आप अगर आप ऐसे लाइन वाइज याद करेंगे, जैसे एक वचन का रूप एक बार में याद करेंगे, जैसे एक वचन का रूप किस तरह याद करेंगे, तो आप इसको बार बार अगर रिवीजन करेंगे तो वो याद हो जाएगा। जैसे अहम माम, अहम माम मया मह्यम मत मम मयि, अहम माम मया मह्यम मत मम मयि, अहम माम मया मह्यम मत मम मयि। इस तरह से याद करेंगे तो कभी भूलेंगे नहीं। एक वचन का रूप हो गया अहम माम मया मह्यम मत मम मयि। इसको जिस तरह से हम बोल रहे हैं उसी तरह आप भी बोलेंगे तो ये आपको बहुत आसान तरीके से याद हो जाएगा, भूलेगा कभी भी नहीं। और अहम एक वचन, माम द्विवचन, द्वि जो अहम अहम है वो प्रथमा विभक्ति का है और माम द्वितीया विभक्ति, मया तृतीया विभक्ति और मह्यम चतुर्थी विभक्ति, मत ये पंचमी विभक्ति, षष्ठी विभक्ति की है मम, मत मम और सप्तमी विभक्ति है मयि। तो अहम माम मया मह्यम मत मम मयि, ऐसे लाइन वाइज याद कर लेंगे तो ये एक दो तीन चार ऐसे मन में भी आप याद कर सकते हैं। तो एक वचन का रूप होगा अहम माम मया मह्यम मत मम मयि।
अहम माम मया मह्यम मत मम मई। कोई भी चीज़ तीन बार याद करने से कभी भूलता नहीं है तो तीन बार नहीं, आप उसको तेरह बार याद करिए और तेरह बार में आपको कभी और नहीं भूलेगा, कभी ज़िंदगी भर नहीं भूलेगा। तो इस तरह इसका जो दूसरा रूप भी बनता है तो दूसरा बनता है द्वितीया में और चतुर्थी में और षष्ठी में। तो द्वितीया में बनता है माँ, चतुर्थी में बनता है मे और षष्ठी में बनता है मे। तो ये बहुत आसानी माँ में मे तीन बनता है। ये अस्मद में जो एक वचन में जो दूसरा रूप बनता है वो माँ में मैं में बनता है। माँ में में और माँ में में किसमें बनता है? तो द्वि और चार और छः में बनता है, यानी द्वितीया विभक्ति और चतुर्थी विभक्ति और षष्ठी विभक्ति, यानी द्वि, चार और छः। ये आप जरा सा भी मन में ऐसे याद करके सोचे रहेंगे कि ये दूसरा और चौथा और छठवें में बनता है माँ में में, माँ में में। ठीक है, ये एक वचन का ये रूप बहुत आसान तरीके से याद हो जाएगा। अहम माम मया मह्यम मत मम मई। अब इसी तरीके से दूसरे वचन का यानी द्विवचन का रूप भी याद करेंगे। वो किस तरह से याद करेंगे उसको भी आइए जानते हैं बहुत आसान तरीके से कि किस तरीके से हम द्विवचन का, अस्मत् का जो द्विवचन का रूप है उसको हम किस तरह से याद कर लेंगे। तो ये भी बहुत ही आसान लगने लगेगा। तो एक बार फिर से द्विवचन का रूप हम लोग देखेंगे। तो द्विवचन का जो रूप है वो है आवाम आवाम अवाभ्याम आवाभ्याम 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 आवयो आवयो। बिल्कुल बहुत ही आसान तरीके से द्विवचन का रूप तो बहुत ही आसान होता है, क्योंकि देखिए आवाम आवाम दोनों तो एक तरह हो गया कि एक प्रथमा विभक्ति और द्वितीय विभक्ति आवाम आवाम दोनों एक ही जैसा है, और तीसरा तृतीया विभक्ति चतुर्थ विभक्ति और पंचमी विभक्ति बिल्कुल एक तरह होगा, आवाभ्याम आवाभ्याम आवाभ्याम। बहुत आसान है कि नहीं है? तो इसको देखिए बहुत ही आसान है, कभी भूलेंगे नहीं। और अगर पहली बार इस चैनल पे हैं तो इसे लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें, क्योंकि बहुत आसान तरीके से यहाँ शिक्षक भर्ती की तैयारी कराई जाती है। और अगर आप शिक्षक बनने की तैयारी कर रहे हैं तो ये चैनल आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होगा। तो देखिए दूसरा जो द्विवचन का रूप होगा वो आवाम आवाम, फिर आवाभ्याम आवाभ्याम आवाभ्याम, फिर आवयो आवयो।
बिल्कुल तीन तरीके का रूप आपको याद करना है। बिल्कुल मन में दो तीन बार तीन बार कोई चीज़ याद की जाती है तो वो कभी भूलता नहीं, लेकिन आप तीन बार नहीं बल्कि तेरह बार याद करेंगे। तो आइए मेरे साथ इसको दोहराइए। तो आवाम आवाम, आवाभ्याम आवाभ्याम आवाभ्याम, आवाम आवाम, आवाभ्याम आवाभ्याम आवाभ्याम। फिर षष्ठी और सप्तमी में जो रूप चलता है वो आवयोः आवयोः, दो तरह का चलता है। आवयोः आवयोः, आवाम आवाम, आवाभ्याम आवाभ्याम आवाभ्याम, आवयोः आवयोः। ये द्विवचन का रूप हो गया और बहुत ही आसान तरीके से हो गया। और इसका जो दूसरा रूप चलता है वो चलता है नौ नौ नौ, यानी तीनों बिल्कुल एक तरह से। तो द्विवचन का जो रूप होगा नौ नौ नौ, नौ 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 होगा। और नौ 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 किसमें होगा इसको भी आइए जान लेते हैं। तो द्वितीया में होगा, इसको देखिए द्वितीया में नौ है, फिर चतुर्थी में नौ है, फिर षष्ठी में नौ है। तो इसका जो दूसरा रूप होगा वो होगा नौ नौ नौ। द्विवचन में अस्मत् का द्विवचन में नौ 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 भी रूप होगा। और किसमें किसमें होगा तो द्वितीया और चतुर्थी और षष्ठी विभक्त में होगा। तो इसको बस केवल मन में थोड़ा सा आप ध्यान दे देंगे कि किसमें किसमें होता है। तो द्वितीया में होता है, किसमें होता है, द्वितीया में होता है। और सॉरी फ्रेंड्स, तो बिल्कुल अब ये द्विवचन का रूप हो गया है नौ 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 किसमें चलता है, जो इसका दूसरा रूप होता है किसमें चलता है, तो द्वितीया विभक्ति और चतुर्थी विभक्ति और षष्ठी विभक्ति में नौ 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 रूप चलता है। और इस तरह आप बहुत आसान से याद कर सकते हैं। मेरे साथ बोलिए। द्वितीया वचन जो द्विवचन का रूप है, अस्मत् का द्विवचन का रूप है, वो है आवाम आवाम, आवाभ्याम आवाभ्याम आवाभ्याम, आवयोः आवयोः। इस प्रकार आप बार बार रिवीजन करेंगे तो वो आप भूलेंगे नहीं कभी भी। और।